Hello friends, welcome to my YouTube channel Ashif Azad. दोस्तों, आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि घर बैठे अपने मोबाइल से Voter Id Card Me Sudhar Kaise Kar सकते हैं, वो भी अपने मोबाइल से बिना कहीं गए हुए ऑनलाइन कर सकते हैं। जैसे कि अपना नाम, date of birth, photograph, address, ये सब आप अपने मोबाइल से ऑनलाइन सुधार कर सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑन कर दीजिए ताकि आपको ऐसे वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो दोस्तों, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, Voter Id Card Me Sudhar करने के लिए सबसे पहले हम एक एप्लीकेशन को डाउनलोड करेंगे। तो चलिए एप्लीकेशन को डाउनलोड करते हैं। सबसे पहले अपने प्ले स्टोर को ऑन करते हैं और ओपन करने के बाद यहाँ पे सर्च बार में सर्च करेंगे वोटर। वोटर लिखेंगे तब तक यहाँ पे सबसे ऊपर देखिए, यहाँ पे लिखा है वोटर हेल्पलाइन, इसको ओपन करेंगे और इस एप्लीकेशन को ठीक से देख लीजिए, सोलह एम बी का है और इसको डाउनलोड करेंगे। इस पर इंस्टॉल पे क्लिक करेंगे और ये डाउनलोड होने लगेगा। तो दोस्तों, डाउनलोड होने के बाद हम इसको ओपन पे क्लिक करेंगे, ये ऐप ओपन होगा और इसको बताते हैं आगे क्या करना है। ये पेज ओपन हो गया। अब यहाँ पे, यहाँ पे देखिए I agree पे टिक लगा देंगे और यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे पूछ रहा है लॉगिन करने के लिए, तो हम यहाँ पे स्किप लॉगिन पे क्लिक कर देंगे। स्किप लॉगिन पे क्लिक करने के बाद दोस्तों हमें इसमें जो भी सुधार करना हो वो सुधार करेंगे। सुधार करने के लिए यहाँ पे फॉर्म्स लिखा है, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे देखिए करेक्शन ऑफ इंटायर फॉर्म्स एट है, इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे पूछ रहा है कि इंटर योर नेम, यहाँ पे अपना नाम लिखेंगे और ओके पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पे जिसका सुधार करना है उसका नाम लिखेंगे और यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे। तो दोस्तों हम कर लेते हैं। दोस्तों ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद यहाँ पूछ रहा है हेलो और आपका नाम लिखा है माय नेम इज़ इतना, और उसके बाद यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे क्लिक करेंगे लेट्स स्टार्ट, लेट्स स्टार्ट पे क्लिक कर देंगे। लेट्स स्टार्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे पूछ रहा है कि क्या आपका Voter Id Card आपके पास है, आईडी नंबर और या नहीं है। अगर आपके पास है तो यस पे रहने देंगे और यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपका वोटर आईडी नंबर पूछ रहा है, तो यहाँ पे अपना वोटर आईडी नंबर एंटर करेंगे और यहाँ पे फेच डिटेल पे क्लिक करेंगे। Voter आईडी नंबर एंटर करने के बाद यहाँ पे फेच डिटेल पे क्लिक करेंगे। दोस्तों फेच डिटेल पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे लिखा है we have found this record for your enter voter ID, please click on proceed button. यहाँ पे प्रोसीड पे क्लिक कर देंगे। प्रोसीड पे क्लिक करने के बाद ये आपका डिटेल खुल के आ जाएगा, जैसे कि आपका नाम, फादर्स नेम, हस्बैंड्स नेम और आपका पूरा एड्रेस आ जाएगा। तो आपको इसमें देख लेना है कि ये आपका ही है। अगर आपका ही होगा तब यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे पूछ रहा है कि आप इसमें क्या-क्या सुधार करना चाहते हैं। आप जो भी इसमें सुधार करना चाहते हैं उस पर टिक लगाना है। आप एक बार में तीन ही चीज़ को सुधार कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो जो आपको सुधार करना है आप यहाँ पे क्लिक कर दीजिए। दोस्तों टिक लगाने के बाद यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे पूछ रहा है कि डेट ऑफ बर्थ, अपना जो सही डेट ऑफ बर्थ है वो यहाँ पे एंटर करिए और एक अपना मोबाइल नंबर, एक कोई मोबाइल नंबर यहाँ पे एंटर करिए जिस पे ओटीपी आ सके और यहाँ पे अपलोड पिक्चर और यहाँ पे अपना फ़ोटो अपलोड करना है।
दोस्तों डेट ऑफ बर्थ और मोबाइल नंबर एंटर करने के बाद आपको यहाँ पे अपलोड पिक्चर पे क्लिक करना है और अपना पिक्चर अपलोड करना है, जिसका साइज़ जो है दोस्तों 200 के बी से कम होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ और वो जेपीजी फॉर्मेट पे होना चाहिए। तो हम यहाँ पे अपने फ़ोटो को इस पे अपलोड पिक्चर पे क्लिक करते हैं और अलाउ करते हैं और जहाँ पे अपना फ़ोटो है वहाँ वहाँ से इसको लेके इसमें अपलोड करेंगे। तो दोस्तों हम इसको पहले करते हैं। दोस्तों इसको सही से मिला लेना है और सही से मिलाने के बाद आपको यहाँ पे क्रॉप पे क्लिक कर देना है। क्रॉप पे क्लिक करने के बाद ये देखिए फ़ोटो जो है वो अपलोड हो चुका है और यहाँ पे बोल रहा है कि एक कोई आईडी प्रूफ लगा दीजिए। जैसे आईडी प्रूफ में आप अपना आधार कार्ड, पैन कार्ड ये लगा सकते हैं, जिसमें आपका डेट ऑफ बर्थ सही हो वो आप यहाँ पे आईडी प्रूफ लगा सकते हैं। जैसे टाइप्स ऑफ डॉक्यूमेंट्स पे यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे बहुत लिस्ट आ गया कि आप आधार कार्ड लगा सकते हैं, बर्थ सर्टिफिकेट लगा सकते हैं या मार्कशीट लगा सकते हैं या पैन कार्ड, पासपोर्ट कुछ भी लगा सकते हैं। तो हम यहाँ पे आधार कार्ड पे क्लिक करते हैं और आधार कार्ड को यहाँ पे अपलोड कर देते हैं। अपलोड पे यहाँ पे आधार कार्ड पे क्लिक कर दिए और यहाँ पे अपलोड पे क्लिक करेंगे। अपलोड पे क्लिक करने के बाद वैसे ही इसको फाइल से चूज करना है और यहाँ पे अपलोड करना है। तो दोस्तों फिर से हम इसको चूज कर लेते हैं, आधार कार्ड जहाँ है अपना। और दोस्तों आधार कार्ड पे इसको भी बोला है क्रॉप करके सही से इसको फिक्स करना है इसके साइज़ में। दोस्तों सही से फिक्स होने के बाद क्रॉप पे इस पे भी क्लिक कर तो फोटो और आधार कार्ड अपलोड करने के बाद नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे पूछ रहा है कि आप अपना नाम लिखिए और प्लेस लिखिए। तो यहाँ पे अपना नाम लिख देना है और यहाँ पे अपना गांव का नाम ये भी या शहर में जहाँ भी रहते हैं आप वहाँ पे यहाँ पे प्लेस लिख देना है। तो हम इसको लिख नाम और प्लेस लिखने के बाद डन पे क्लिक कर देंगे। डन पे क्लिक करने के बाद ये आपको एक इसका व्यू दिखाएगा। व्यू दिखा प्रीव्यू दिखाने के बाद आप इसको सही से एक बार चेक कर लेंगे और चेक करके कंफर्म पे क्लिक कर देंगे। तो दोस्तों कंफर्म पे क्लिक करने के बाद आप इस पेज पे आ जाएंगे जहाँ पे लिखा है thank you your application has been submitted successfully, date लिखा है और your reference ID लिखा है। दोस्तों इस रेफरेंस आईडी को आप स्क्रीनशॉट मार के रख सकते हैं या कहीं नोट करके रख सकते हैं, क्योंकि एप्लीकेशन का स्टेटस चेक करने के लिए आपको इसी एप्लीकेशन रेफरेंस नंबर को डालना पड़ेगा। तो दोस्तों आपका फॉर्म सुधार के लिए फिलअप हो चुका है। यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देंगे और आप अपना स्टेटस भी चेक कर सकते हैं। दोस्तों एप्लीकेशन का स्टेटस चेक करने के लिए यहाँ एक्सप्लोर पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे लिखा है स्टेटस ऑफ एप्लीकेशन, तो इस पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे जो रेफरेंस आईडी था उसको यहाँ पे एंटर करेंगे। एंटर करने के बाद यहाँ पे ट्रैक स्टेटस पे क्लिक करेंगे। इस पे क्लिक करने के बाद आपको दूसरा इंटरफेस दिखाई देगा।
दोस्तों ट्रैक स्टेटस पे क्लिक करने के बाद आपका स्टेटस यहाँ पे शो होने लगेगा और यहाँ पे लिखा है सबमिटेड सक्सेसफुली हो गया और यहाँ पे बीएलओ अपॉइंटेड होगा पहले, उसके बाद फील्ड वेरीफाइड होगा, उसके बाद एक्सेप्ट या रिजेक्ट होगा और आपका उसके बाद आपका जो Voter Id Card है वो आपके एड्रेस पे भेज दिया जाएगा। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छा लगा हो। अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को लाइक करिए और दोस्तों के साथ शेयर करिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।